दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Defence Show के इस एपिसोड में, जहां मैं आपके लिए लेकर आता हूं डेली डिफेंस अपडेट्स। और आज एक बहुत ही ज़बरदस्त अपडेट निकल कर आ रहा है, जिसे सुनकर हर भारतीय डिफेंस लवर का चेहरा खिल उठेगा। जी हाँ दोस्तों, DRDO की तरफ से बहुत ही अच्छा खबर सुनने को मिला है। DRDO अब रसिया Russia को पटखनी देने की तैयारी में है, या यूँ कहना ही सही होगा कि इसका पहला स्टेप इस दिशा में ले लिया गया है। DRDO Russia पर अपनी निर्भरता खत्म करने जा रहा है, खासकर cruisemissile के मामले में। और इस पर DRDO को बहुत बड़ी कामयाबी मिली है, जिसमें DRDO ने सफलतापूर्वक एक indegenous cruise missile technology का सफल परीक्षण किया है Odisha में। और खबर आ रहा है जी न्यूज़ की तरफ से, हालांकि इसे और भी मीडिया आउटलेट्स ने कंफर्म किया है इस अपडेट को। दोस्तों, cruisemissile technology के मामले में हम Russia पर पूरी तरह से निर्भर हैं। हालांकि भारत ने अग्नि छः जैसे घातक मिसाइल का सफ, सफल निर्माण किया है, लेकिन हमें निर्भय, जो कि एक सबसोनिक cruisemissile है, उस पर ज़्यादा सफलता नहीं मिल पाया है। ऐसे में इस अपडेट का आना हर भारतीय के लिए गर्व की बात है। भारत के पास जो brahmos cruisemissile है, उसे भारत और Russia ने मिलकर बनाया है, मतलब भारत और Russia के का बराबर का हक है इस brahmos के ऊपर। इसीलिए जब भारत को अगर यह मिसाइल बेचना होता है तो Russia से परमिशन लेना पड़ता है। कई बार तो ऐसा हुआ है जब भारत चाइना के किसी दुश्मन देश को यह मिसाइल बेचना चाहा तो Russia ने चाइना की दोस्ती की खातिर इसमें अड़ंगा डाल दिया। यहाँ तक कि मिसाइल बेचकर जो मुनाफा होता है उसमें 40% हक Russia का भी होता है। इसीलिए DRDO ने जो 100% स्वदेशी तकनीक से सुपरसोनिक cruisemissile technology का सफल परीक्षण किया है, वह भारत के लिए आने वाले समय में मील का पत्थर साबित होगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात तो यह है कि DRDO ने इसका सफल परीक्षण बिना किसी फेलियर के पहली बार में ही कर लिया है। इसका जो रेंज अभी बताया गया है वह 150 किलोमीटर। कोई बात नहीं, टेक्नोलॉजी का सफल परीक्षण होना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, रेंज को कभी भी बढ़ाया जा सकता है। इस cruisemissile का नाम है अभी नहीं बताया गया है, लेकिन आने वाले समय में जब इसका और परीक्षण किया जाएगा तो हो सकता है इसका नामकरण किया जाए। दोस्तों, हो सकता है DRDO इस मिसाइल को brahmos जितना खतरनाक बना दे और फिर इसे बेचना, बेचने के लिए Russia से कोई परमिशन नहीं लेना होगा और सारा प्रॉफिट भारत को ही जाएगा। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले एपिसोड में एक नए अपडेट के साथ। जय हिंद।
नो चैनल को सब्सक्राइब करो, उसके बाद घंटी बजा देना ताकि अगली वीडियो आपसे मिस ना हो पाए। Thank you.